बुमराह ने रिजवान को बोल्ड पर पलटा पासा, नहीं तो मैच जीत गया था पाकिस्तान, जाने कैसे हुआ उलटफेर। भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए महामुकाबले में जसप्रीत बुमराह ने अपनी सटीक गेंदबाजी से कमाल कर दिया। बुमराह की एक गेंद ने पाकिस्तान से मैच छीनकर भारत की झोली में डाल दिया। T20 world cup 2024 का 19वां मुकाबला बेहद रोमांचक रहा, जिसमें मुकाबला भारत और पाकिस्तान के बीच था। यह मैच न्यूयॉर्क के Nassau County International Cricket Stadium में खेला गया, जहां भारत ने लो स्कोरिंग मैच में अपनी जबरदस्त गेंदबाजों की बदौलत पाकिस्तान से जीत छीन ली। भारत बनाम पाकिस्तान के इस महामुकाबले में बूम बूम बुमराह ने धारदार गेंदबाजी की। उन्होंने मोहम्मद रिजवान को आउट कर भारत को मैच में वापस ला दिया। मोहम्मद रिजवान का विकेट बना मैच का टर्निंग पॉइंट। भारत और पाकिस्तान के बीच खेले जा रहे महामुकाबले में भारतीय तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने पाकिस्तान को बड़ा झटका दिया। पंद्रहवें ओवर में गेंदबाजी की शुरुआत करते हुए बुमराह ने पाकिस्तान के विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान को आउट किया। उनकी इन स्विंगर गेंद सीधे स्टंप्स पर लगी और रिजवान कुछ नहीं कर सके। दरअसल मोहम्मद रिजवान के रूप में बुमराह को अपना दूसरा विकेट मिला। रिजवान ने क्रीज से बाहर निकलकर खेलने की कोशिश की, लेकिन गेंद उनके बल्ले को छुए बिना स्टंप्स पर जा लगी। 31 रन बनाने वाले रिजवान को 44 गेंदों का सामना करना पड़ा। रिजवान सेट बल्लेबाज थे जो पाकिस्तान को जीत की तरफ ले जा रहे थे। रिजवान का विकेट गिरना बहुत जरूरी था। अगर रिजवान खड़े रहते तो वह पाकिस्तान को आसानी से मैच जिता देते। रिजवान के विकेट के बाद पाकिस्तान की टीम लड़खड़ा गई और फिर टीम ने बाकी विकेट भी जल्दी-जल्दी गंवा दिए थे। बुमराह के आने से पहले पाकिस्तान का स्कोर तीन विकेट पर 80 रन था और यहां से उन्हें 6 ओवर में जीत के लिए सिर्फ 40 रन चाहिए थे, लेकिन बुमराह की एक गेंद ने पूरा पासा पलट दिया। बुमराह की इस गेंद ने टीम इंडिया को दोबारा मैच में वापस ला दिया था। रिजवान के विकेट से पाकिस्तान टीम पूरी तरह बैकफुट पर चली गई थी। रिजवान टीम के भरोसेमंद खिलाड़ी हैं और उनका आउट हो जाना टीम की हार का सबसे बड़ा कारण रहा। इसके बाद जसप्रीत बुमराह ने अठारह दशमलव पाँचवें ओवर में इफ्तिखार अहमद के रूप में अपना तीसरा विकेट हासिल किया और प्लेयर ऑफ द मैच बनने का दावा ठोका। बुमराह का यह कमाल सिर्फ रिजवान और इफ्तिखार का विकेट लेना नहीं था। इससे पहले पांचवें ओवर में उन्होंने पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम को महज तेरह रन पर आउट कर दिया था। बाबर का कैच स्लिप में सूर्य कुमार यादव ने लपका था। जसप्रीत बुमराह बनाम पाकिस्तान T20 world cup 2024 प्रदर्शन। जसप्रीत बुमराह ने अपने चार ओवर के स्पेल में तीन दशमलव पचास की इकॉनमी से चौदह रन देकर तीन विकेट लिए। उन्होंने अपनी गेंदबाजी से बड़े-बड़े पाकिस्तानी खिलाड़ियों को पवेलियन वापस भेज दिया। भारत और पाकिस्तान के बीच हुए इस मैच में Jasprit Bumrah player of the match भी बने।